Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल दो अलग अलग एडवर्टीजमेंट आई थी टीजीटी, पीजीटी और अन्य वैकेंसीज के लिए, जिसके लिए अगर आपने फॉर्म फिल किया हुआ है तो नेक्स्ट अपडेट ये है कि सबसे पहले तो ऑफिशियल वेबसाइट पर एक अपडेट आई हुई है, वो हम चेक करेंगे। 18 अगस्त लास्ट डेट थी ऑनलाइन एप्लीकेशन की, तो 18 अगस्त के बाद एक नई अपडेट जो ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल रही है। तो गुड न्यूज़ है इस तरीके से कि काम जो है आगे बढ़ रहा है। दूसरी चीज़ जो है, आप सबको भी अभी तक इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी कि कोर्ट में केस चला गया है उत्तराखंड कोर्ट में, और छह जो ऑलरेडी एम्प्लॉय हैं उत्तराखंड में, जो ऑलरेडी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के तौर पर काम कर रहे हैं एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल में, उन्होंने एक केस कर दिया है कोर्ट में और हाई कोर्ट ने अभी स्टे का ऑर्डर दिया है टेम्पोररीली। तो उसकी कॉपी अभी फिलहाल मेरे पास है, तो उसमें कुछ खास खास चीजें हम देख लेंगे कि उस कोर्ट केस में की कॉपी में क्या लिखा है, किस बेसिस पर जो है केस फाइल किया गया है, और दूसरी चीज है कि वो पॉइंट कितना स्ट्रांग है, क्या वो पॉइंट इतना स्ट्रांग है कि इस वैकेंसी को जो है, इस एडवर्टीजमेंट को पूरी तरीके से खारिज रद्द कर दिया जाए या फिर रद्द नहीं होगा। और दूसरी चीज ये है कि जब कोर्ट केस हो रहा है तो नेक्स्ट डेट क्या है, एक तो सुनवाई हो गई है तो फिर नेक्स्ट जो है सुनवाई किस डेट पे होने वाली है, ये सारी चीजें इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगी। अराउंड टेन थाउजेंड, दस हजार वैकेंसीज हैं, दस हजार लोगों को रोजगार फिलहाल मिलने वाली थी। और एक बार जब सेंट्रलाइज्ड वे में सेंट्रलाइज्ड रिक्रूटमेंट प्रोसेस स्टैब्लिश हो जाएगा तो इस साल दर साल जब भी वैकेंसीज आएंगी तो परमानेंट गवर्नमेंट जॉब अपॉर्चुनिटी का रास्ता हजारों कैंडिडेट के लिए ओपन हो जाता है। तो ऐसे में बहुत ही दुख की बात है कि कोई कैंडिडेट जाते हैं, चार पांच छह कैंडिडेट, और जाके कोर्ट केस कर देते हैं, और वो भी इतना कमजोर पॉइंट है जो आप सुनेंगे तो आपको बहुत ही शौक लगेगा। तो चलिए देख लेते हैं आगे की सभी अपडेट्स। सबसे पहले तो ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पर 18 अगस्त लास्ट डेट थी, वो ओवर हो चुकी है। 18 अगस्त ऑनलाइन एप्लीकेशन की लास्ट डेट थी। अभी जो अपडेट आई हुई है कि करेक्शन विंडो जो है shall be open, open in the next week, candidates are advise to keep visiting the website for updates. तो हालांकि कोर्ट में केस चल रहा है, फिर भी ये अच्छा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट और जो समिति कमेटी है वो अपना काम कर रही है। करेक्शन विंडो ओपन होगा। अगर आपने फॉर्म फिल किया, आपको लग रहा है कि नहीं सब कुछ सही सही फिल किया है, फिर भी आपको एक अपॉर्चुनिटी मिलती है, आपको कुछ एडिट करना है, नहीं भी करना है तो एक बार आप जाके जो भी फॉर्म फिल किया जरूर चेक कर लेंगे। करेक्शन विंडो ओपन होंगे तो आपको मेरे वीडियो से इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाएगी। साथ ही साथ जो है ऑफिशियल वेबसाइट भी विजिट करते रहे। तो ये बात हो गई कि करेक्शन विंडो आएंगे, आप एडिट कर सकते हैं, गलत नहीं हुआ है तो भी चेक कर सकते हैं। ये दूसरी बात अब हम करेंगे कि ये कोर्ट केस की कॉपी है। इस कोर्ट केस में आ, क्या लिखा है, मेन मेन चीजें हम देख लेते हैं कि क्या लिखा हुआ है।
मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी कि कौन से कैंडिडेट हैं, वो already Eklavya model residential school में काम कर रहे हैं। छह टीचर्स हैं, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स हैं, वो वहाँ पे ऑलरेडी काम कर रहे हैं और उन्होंने ही जो है पिटीशन डाला हुआ है। तो जो पॉइंट सीरियल नंबर एट में लिखा है वो पढ़ते हैं, वो इंपॉर्टेंट है। In nutshell the case of the petitioner as canvassed in the writ petition is that petitioners are working as PGT teachers in Eklavya Adarsh Awasiya Vidyalaya Kalsi district Dehradun for the last seven years. सात साल से ये लोग वहां पर काम कर रहे हैं। देहरादून डिस्ट्रिक्ट में कलसी जगह है, वहां का एकलव्य आदर्श विद्यालय है, मॉडल आवासीय विद्यालय है और एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय कलसी डिस्ट्रिक्ट देहरादून में ये PGT post graduate teacher six, total six हैं कैंडिडेट जिन्होंने ये पिटीशन डाल दिया। अब पिटीशन में क्या लिखा है वो भी देख लेते हैं। मेन मेन जो चीजें, सारी चीज नहीं पढ़ रहे, मेन मेन चीजें जो जो हमें समझ भी आ रही हैं और हमारे लिए इंपॉर्टेंट भी है कि उन्होंने मेंशन क्या किया है। तो यहाँ पे सीरियल नंबर नाइन पे लिखा है, learned senior advocate for the petitioner submits that respondent number one central society has no right and locus to issue such an advertisement for filling up post of teaching and non-teaching staff in Eklavya model residential schools across the country. तो ये बहुत ही शॉकिंग बात है कि छह जो पीजीटी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर हैं जो ऑलरेडी काम कर रहे हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि सेंट्रल सोसाइटी को, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट को कोई राइट नहीं है, कोई अधिकार नहीं है ऐसे एडवर्टीजमेंट निकालकर सेंट्रलाइज्ड रिक्रूटमेंट करने का। छह लोगों को अपने जॉब की इतनी चिंता है कि हजारों लोगों के जॉब जो है उनको सस्ते लग रहे हैं। जब एक बार सेंट्रलाइज्ड रिक्रूटमेंट प्रोसेस स्टैब्लिश हो जाएगा तो ये हमेशा, जैसे केंद्रीय विद्यालय नवोदय विद्यालय में कुछ लोगों को हमेशा रोजगार मिलता रहता है, हर अल्टरनेट ईयर परमानेंट वैकेंसीज आती हैं और कुछ लोगों को परमानेंट टीचर बनने का मौका मिलता है। ये डोर ओपन हो जाता है जब सेंट्रलाइज्ड रिक्रूटमेंट प्रोसेस स्टैब्लिश हो जाएगी। ये बुरी नहीं, अच्छी चीज है। आप नहीं तो आपके आने वाली जनरेशन को इसका फायदा मिलने वाला है। तो ऐसे में इस तरीके की पिटीशन डालना कि सेंट्रल गवर्नमेंट को कोई राइट नहीं है ऐसी एडवर्टीजमेंट निकालने का और पोस्ट फिलअप करने का, ये बहुत ही शॉकिंग और दुखद बात है। आप हमारे सोल्जर्स को देखें, वो जवान जो है सिर्फ देश के लिए सोचते हैं और देश के लोगों के लिए सोचते हैं, अपने लिए नहीं सोचते हैं। तो हम यहाँ पर खुद के लिए पांच छह लोग अपनी जॉब बचाने के लिए ऐसी पिटीशन डाल देते हैं, तो बहुत ही दुखद बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जैसा मैंने बताया, एक बार सेंट्रलाइज प्रोसेस अगर स्टैब्लिश हो जाती है तो ये सालों साल जो है वैकेंसीज आती रहेंगी। अब तक आपने देखा होगा एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल से अब तक कभी भी कोई भी परमानेंट वैकेंसीज की अच्छी एडवर्टीजमेंट नहीं देखी होगी आपने, कोई प्रोसेस ही नहीं है, कोई सिस्टम ही नहीं है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट एक सिस्टम ला तो रही है कम से कम।
तो अभी नेक्स्ट बात यह है कि इसकी जो डेट है नेक्स्ट वो कब है। List this matter on 17 October 2023। तो 17 अक्टूबर 2023 को जो है नेक्स्ट इसकी सुनवाई होगी। और इसमें कहा क्या गया है, till the next date of listing the selection process pursuant to the online advertisement to the writ petition is hereby stayed. तो नेक्स्ट जो लिस्टिंग मतलब नेक्स्ट जो इस पर सुनवाई होगी 17 अक्टूबर 2023 को, तब तक एडवर्टीजमेंट के कंप्लीट प्रोसेस को स्टे पे रखा जाता है। स्टे पे रखा जाता है मतलब टेम्पोररीली रोका जाता है। हालांकि जो पिटिशनर है उन्होंने कहा है कि इसको रद्द कर दिया जाए। तो अब यहाँ पे बात करेंगे कि क्या ये वाकई में इतना स्ट्रांग पॉइंट है जिससे ये रद्द हो जाएगा? बिल्कुल नहीं, ये बहुत ही वीक पॉइंट है, बहुत ही कमजोर पॉइंट है कि हम छह लोग कहें कि भाई हमें इनसिक्योरिटी हो रही है। तो बात हालांकि इसमें लिखा नहीं है उनको इनसिक्योरिटी, बट क्लियर है ना, बातें समझ आ रही हैं कि अगर सेंट्रलाइज रिक्रूटमेंट होगी तो हमारी जॉब चली जाएगी, तो हमारी जॉब बची रहे, इसके लिए सेंट्रलाइज रिक्रूटमेंट ना आए। तो ये बहुत ही वीक पॉइंट है। ये पॉइंट पे कभी भी कोई भी इतनी बड़ी वैकेंसी रद्द नहीं होगी। तो आप सभी तैयारी करते रहें। ये जो वक्त आपको मिल रहा है, समझे 17 अक्टूबर को नेक्स्ट इसकी सुनवाई होगी, जो भी होगा एक दो डेट और आगे जाएं, तब तक में जो है आप अपनी तैयारी इतनी अच्छी कर लें कि ये जॉब आपकी हो जाए पक्की। तो फिलहाल मेरे पास जो भी अपडेट थी आप सब तक शेयर कर दी गई। ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इसको हमेशा वेबसाइट को चेक करते रहें। वेबसाइट की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी डिटेल्स चेक करने के लिए।